नमस्कार और सलाम, स्वागत है आप सबका इस नए वीडियो में। इस वीडियो में हम देखेंगे measures को dynamically कैसे स्विच करना है। तो पिछले वीडियो में हमने स्विच फंक्शन देखा था, इस वीडियो में हम स्विच फंक्शन को दोबारा देखेंगे, थोड़ा सा अलग तरीके से इस्तेमाल करेंगे। कंसेप्ट उसका वही रहेगा या लॉजिक, पर हम जैसे अप्लाई करेंगे इसको कुछ अलग रहेगा। तो राइट साइड में देखिए सेल्स टेबल है वही वाला, और लेफ्ट साइड में मैंने टेबल विजुअल लिया है। सबसे पहले हम कंट्री को ड्रैग करते हैं और कुछ बेस measures ऐड करते हैं। तो इस पे टेबल पे क्लिक करके न्यू मेजर, मान लीजिए हमें तीन measures बनाने हैं, एक सेल सम ऑफ सेल्स के लिए, एक एवरेज के लिए और मैक्स के लिए। तो तीन अलग measures बना लेते हैं। सम सेल्स टेबल में से सेल्स अमाउंट कॉलम, इस मेजर का नाम हम देते हैं टोटल सेल्स, एंटर करेंगे। फिर इसके बाद न्यू मेजर दोबारा, दूसरा मेजर जो हम बनाएंगे वो रहेगा एवरेज सेल्स अमाउंट कॉलम का। यहाँ पर हम इस्तेमाल करेंगे एवरेज फंक्शन, सेल्स टेबल से सेल्स अमाउंट कॉलम। इस मेजर को हम नाम देंगे एवीजी सेल्स या एवरेज सेल्स। तो इससे क्या होगा, एवरेज आ जाएगा। और फिर और एक मेजर और भी बना सकते हैं आप, हम तीन लेते हैं अभी के लिए ताकि आपको ये लॉजिक समझ में आए। फिर हम करेंगे मैक्स सेल्स टेबल का सेल्स अमाउंट, इसको हम कहेंगे मैक्स सेल्स और एंटर। अब हम इन तीनों को ऐड कर देते हैं विजुअल पे, टिक कर लेते हैं, किसी भी ऑर्डर में चलेगा। तो तीनों तो अभी है यहाँ पर, लेकिन अब हम क्या करना चाह रहे हैं इस वीडियो में, ये सीखना चाह रहे हैं कि इन तीनों measures को एक, एक साथ न देखते हुए मुझे इनको स्विच करना है। कि मैंने बोला कि अगर मुझे सम चाहिए तो सिर्फ टोटल सेल्स दिखे, अगर मैंने कहा एवरेज तो सिर्फ एवरेज, और मैक्स कहा तो सिर्फ मैक्स दिखना चाहिए। तो इसके लिए कुछ तरीका है करने के लिए, लेकिन ये बहुत मज़ेदार है और एक ट्रिक हम यूज़ करेंगे यहाँ पर, इसके चलते कई और चीज़ें भी सीखेंगे। और इस टेक्निक को जो हम यूज़ करने वाले इस वीडियो में, हम आगे चल के कई और वीडियोज़ में भी इसको यूज़ करेंगे और एग्जाम्पल्स में। सबसे पहले मैं क्या कर रहा हूँ, एक नया टेबल बनाते हैं हम। power bi के अंदर रह के ही हम टेबल कैसे बनाना ये देखते हैं। अगर आपका बहुत छोटा डेटा है या आपको डेटा कुछ टाइप करके टेबल बनाना है तो ये सबसे आसान तरीका है और ये तुरंत भी हो जाता है। तो होम में देखिए यहाँ पर एंटर डेटा है एसक्यूएल सर्वर के राइट में, तो इस पर क्लिक कीजिए। ये क्या फंक्शन है, आपको एक नया टेबल बनाने का मौका देता है। तो इस टेबल का नाम नीचे नेम के लिए टेक्स्ट बॉक्स है, टेबल का नाम देते हैं हम क्राइटेरिया।
और कॉलम पे डबल क्लिक करते हैं रीनेमिंग के लिए, मोड इसको नाम देते हैं, कुछ भी दे सकते हैं आप। अब रो पे क्लिक कीजिए, यहाँ पर आपको टाइप करना है कुछ वैल्यूज। मैं टाइप कर रहा हूँ सम, डाउन एरो प्रेस करो अगर आपको रो ऐड करना है। इसमें लिखता हूँ एवरेज, फिर डाउन एरो और फिर इसमें लिख देता हूँ मैक्स। अगर मान लो डाउन एरो प्रेस किया और गलती से रो ऐड हो गया तो कोई बात नहीं, रो पे क्लिक करके डिलीट बटन हिट करना है। राइट साइड में अगर आप कॉलम ऐड करना चाह रहे हो तो प्लस पे क्लिक कीजिए, फिर दोबारा कॉलम हेडर पे क्लिक करके डिलीट कीजिए अगर डिलीट करना है। अब हम क्लिक करेंगे लोड पर, तो ये क्या करेगा, टेबल क्रिएट करेगा और ये डेटा लोड भी कर देगा। अब डेटा लोड हो रहा है तो ये देखिए यहाँ पर आ गया। फिर हम क्या करते हैं, ले लेते हैं एक स्लाइसर, वाइट स्पेस में क्लिक कीजिए बीच में और स्लाइसर में मोड कॉलम पे क्लिक कर देते हैं और फिर इसको हम राइट साइड में ड्रैग कर देंगे। सबसे पहले इसको रिसाइज करने के बाद थोड़ा फॉन्ट साइज में बढ़ा देता हूँ ताकि आपको ये नज़र भी आए। आइटम्स में क्लिक करेंगे फॉर्मेट में जाकर और इसका फॉन्ट साइज मैं 20 कर देता हूँ। अब बेहतर है। अब देखिए मैं ट्रिक क्या कर रहा हूँ। हमने ये टेबल बनाया, अब ये टेबल को हमें रिलेशनशिप नहीं बनाना है सेल्स टेबल के साथ, इसको अलग से रखना है, आइसोलेटेड या डिस्कनेक्टेड। तो इस कॉन्सेप्ट को हम कहते हैं डिस्कनेक्टेड टेबल लॉजिक। इसको हमें लिंक नहीं करना है, ये सिर्फ सिलेक्शन के पर्पस के लिए। अब वाइट स्पेस में क्लिक कीजिए और यहाँ पर देखिए वन टू थ्री और ये कार्ड विजुअल है। तो इसको इस्तेमाल कैसे करना है मैं बताता हूँ आपको। जब भी आपको एक सिंगल वैल्यू डिस्प्ले करना है आपके डैशबोर्ड में या power bi में, तो आप इसको इस्तेमाल कीजिए। जैसे कि मान लीजिए टोटल सेल्स पे मैं क्लिक कर देता हूँ तो देखिए यहाँ पर एक सिंगल वैल्यू आ गया 29.36 मिलियन। अब मैं ये ना सिलेक्ट करते हुए क्या करता हूँ, मोड का कॉलम, इसको अनचेक करते हैं, मोड का कॉलम सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो अभी क्या है, वहाँ पर एक वैल्यू आ रही है, ठीक है, लेकिन ये सिर्फ बताने के लिए था। अब क्राइटेरिया टेबल में हम एक नया मेजर लिखते हैं। मान लीजिए मुझे कुछ ऐसा फॉर्मूला यूज करना है या एक मेजर लिखना है, जो भी मैंने स्लाइसर में आइटम सिलेक्ट किया है वही वाली वैल्यू कार्ड विजुअल में आनी चाहिए। तो ऐसा एक फंक्शन है जो हम सीखेंगे अभी, ये डैक्स फंक्शन है। इस फंक्शन का नाम है सिलेक्टेड वैल्यू। तो नाम से ही पता चलेगा आपको, सिलेक्टेड वैल्यू मतलब जो भी सिलेक्ट किया है वो वैल्यू रिटर्न करता है वो। तो यहाँ पर हम करेंगे क्राइटेरिया टेबल में से मोड कॉलम को पास। इस मेजर को हम नाम देते हैं सेल वैल या सिलेक्टेड वैल्यू।
एंटर। फिर मेजर क्रिएट होने के बाद इसको ऐड कीजिए कार्ड विजुअल पे। अब फिलहाल ब्लैंक बता रहा है क्योंकि कोई आइटम सिलेक्टेड नहीं, मैं एवरेज पे क्लिक करता हूँ। तो अब देखिए क्या हो रहा है, जो आइटम आप सिलेक्ट कर रहे हो वही आइटम यहाँ पर आ रहा है कार्ड विजुअल में। कार्ड विजुअल मैंने बस लॉजिक के लिए आपको समझाने के लिए ऐड किया है। अब इसमें एक ही दिक्कत है सिलेक्टेड वैल्यू में, अगर आप मल्टीपल आइटम सिलेक्ट करते हो, कंट्रोल प्रेस करके अगर आप माउस से क्लिक करते हो तो ये ब्लैंक रिटर्न करता है। ये ना हो इसलिए क्या करते हैं हम, स्लाइसर पे सिंगल सिलेक्ट ऑप्शन को एक्टिव रखते हैं। कैसे? स्लाइसर सिलेक्ट कीजिए, फॉर्मेट में सिलेक्शन कंट्रोल्स में सिंगल सिलेक्ट ऑफ रहता है, इसको ऑन रखो तो मल्टी सिलेक्ट ऑफ हो जाएगा। अब आप देखिए इसके बटन्स भी चेंज हो गए, अब रेडियो बटन दिख रहे हैं, अब एक ही आइटम आप सिलेक्ट कर पाएंगे। तो ये फंक्शन क्या है, सिलेक्टेड वैल्यू फंक्शन, उस कॉलम में से जो भी आइटम आप सिलेक्ट कर रहे हो उसको रिटर्न कर देता है फिल्टर करके। याद रखो जब ये क्या है, एक स्लाइसर है, जब आप एवरेज करते हो तो पूरा टेबल फिल्टर हो गया, उसके अंदर एक ही रो रहेगा जो एवरेज रहेगा और वही वैल्यू सिलेक्टेड वैल्यू में आ जाएगी। अगर आपने मैक्स किया तो टेबल वापस से फिल्टर होगा, मैक्स का ही रो फिल्टर होगा और मैक्स की वैल्यू आएगी। इसी तरीके से सम। अब हमने ये काम क्यों किया? ये काम इसीलिए किया ताकि हम dynamically measures को स्विच कर सके। अब कैसे देखिए, सेल्स टेबल में हम न्यू मेजर करते हैं और ये करने के लिए हम ये ट्रिक स्विच फंक्शन का इस्तेमाल करेंगे। अब देखिए स्विच फंक्शन का लॉजिक सेम रहेगा, लेकिन देखिए अब इस्तेमाल कैसे कर रहे हैं हम इसको dynamically, ये देखिए। तो मैं इंसर्ट करता हूँ स्विच फंक्शन। यहाँ पर हम जो सेल वैल नाम का मेजर था उसको पास करेंगे, जो कार्ड विजुअल में हमें दिख रहा है। इसमें क्या आएगा, एवरेज आएगा, मैक्स आएगा या सम आएगा, कॉमा। अब इस तरीके से आप लिखिए, अगर इसमें सम है तो मुझे टोटल सेल्स को कॉल करना है, तो हम measures को इस तरीके से भी कॉल कर सकते हैं। अगर सम है तो टोटल सेल्स का मेजर रिटर्न कीजिए, अगर एवरेज है तो हम एवरेज सेल्स का मेजर रिटर्न करवाएंगे, माफ करना यहाँ पर रहेगा एवरेज सेल्स, टेबल के नाम की ज़रूरत नहीं है हमें। एक मिनट, गलती से मैंने एंटर प्रेस कर दिया, इसको मैं निकाल देता हूँ, इसको डिलीट कर देंगे। फिर कॉमा, यहाँ पर बोलेंगे अगर मैक्स है तो मैक्स सेल्स रिटर्न कीजिए, एल्स में कुछ भी नहीं लिखते। और इसको हम कहते हैं डायनामिक एजीजी या एग्रीगेशन, कुछ भी नाम दे। तो देखिए अभी हम कर क्या रहे हैं, जो वैल्यू सिलेक्टेड है वो स्लाइसर की वैल्यू हम सिलेक्टेड वैल्यू फंक्शन से कॉल कर रहे हैं इस तरीके से, यह मेजर था, और वो वैल्यू हम पास कर रहे हैं फिर आगे चल के डायनेमिक एग्रीगेशन का जो मेजर बनाया स्विच फंक्शन के जरिए। तो यहाँ पर क्या आएगा इसमें एक्सप्रेशन में, या तो सम आएगा, मैक्स आएगा या एवरेज आएगा। फिर अगर सम है तो टोटल सेल्स, एवरेज है तो एवरेज सेल्स, मैक्स है तो मैक्स सेल्स, बस। अब क्या कीजिए, आप इस विजुअल से ये सब चीज़ें निकाल दीजिए और सिर्फ डायनेमिक एग्रीगेशन को रखिए। कार्ड विजुअल की भी अभी हमें ज़रूरत नहीं है। अब देखिए अपने सम पे सिलेक्टेड है, मैक्स किया तो मैक्स आ रहा है, एवरेज किया तो एवरेज आ रहा है। तो ये बहुत ही बढ़िया ट्रिक है। इससे क्या है, आप कई और चीज़ें अचीव कर सकते हो और क्या-क्या कर सकते हैं हम यही टेक्निक से अलग देखेंगे आगे चल के, बट यही टेक्निक रहेगा। बस थोड़ा बहुत हम क्या है मेजर्स या लॉजिक चेंज कर देंगे, बट टेक्निक यही वाला रहेगा। टेबल को डिस्कनेक्टेड ही रखना है, क्राइटेरिया टेबल को आपको जोड़ना नहीं है, रिलेशनशिप नहीं बनाना है। बस उसका हमें मकसद क्या था उसको बनाने का, उससे एक वैल्यू ले और उस वैल्यू को हम पास करें आगे स्विच में, बस इतना ही। तो इस वीडियो में इतना ही, देखने के लिए शुक्रिया, बने रहिए, धन्यवाद।